दोस्तों, आपको स्क्रीन पर यह लड़की दिखाई दे रही होगी जो केक काट रही है अपने भाई के साथ और अपनी माँ के साथ भी खड़ी हुई है, फ़ोटो है। यह इंस्टाग्राम पर काम करती है और इसको लड़कों वाले शौक़ हैं, यानी कि यह लड़कों के कपड़े पहनती है और रील वगैरह बनाया करती है। आपने इसका इंस्टाग्राम हैंडल देखा भी होगा, बहुत ही प्रसिद्ध लड़की है। यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, बेटी को लड़कों का शौक़ था और फिर माँ और भाई की दर्दनाक तरीके से यह लड़की हत्या कर देती है। अभी का मामला है, आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर? दोस्तों, you internet पर आ, मीडिया पर इसकी बहुत सारी खबरें हुई थी, खबरें आई थी। हमने इसकी पूरी जानकारी निकालकर आपके समक्ष इस वीडियो को लेकर आए हैं। आखिर इसने ऐसा क्यों किया था, अपने भाई और अपनी माँ की हत्या कर दी और फिर आप वहीं पर खड़ी रही। पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इंसान कई बार ऐसे कदम उठा जाता है जो उसको नहीं उठाने चाहिए। वह सोचता है कि ऐसा कृत्य करने के बाद मैं आज़ाद हो जाऊंगा या फिर मैं सुखी हो जाऊंगा, लेकिन यह उल्टा होता है। गलत कृत्य करने के बाद तो उसकी पूरी ज़िंदगी ही बिल्कुल समझो डूब गई हो। तो कई बार ऐसे घटनाएं समाज के अंदर होती हैं। अभी अभी यह घटना जो हुई है, यह भी दिल दहला देने वाली घटना है। एक घर के अंदर तीन लोग रहते थे। तीन लोग कौन कौन से? राहुल और उसकी माँ मीना जो कि 45 साल की है, और राहुल की बहन जो कि काजल है जिसकी उम्र है 27 साल, बहन बड़ी है। अब यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जो बहन काजल होती है वह 112 नंबर पर फ़ोन करती है पुलिस के पास और पुलिस से कहती है कि साहब आप हमारे यहाँ पर आ जाइए, हरियाणा का यमुनानगर में आज़ाद नगर मोहल्ला और गली नंबर 2। वह बताती है कि यहाँ पर आप आ जाइए, यहाँ पर मेरे भाई और मेरी माँ को कुछ लुटेरे घर में आए, सामान लूट कर ले गए और मेरी माँ और मेरे भाई को मार कर चले गए। मैं तो बाज़ार गई थी, बाज़ार से वापस आई तो मैंने देखा मेरा माँ और मेरे भाई की हत्या की गई है। पुलिस वहाँ पर तुरंत पहुँचती है। एसएचओ जगदीश चंद वहाँ के एसएचओ थे, तो वह तुरंत पुलिस बल को लेकर पहुँचते हैं। उस घर के अंदर जब वह पहुँचते हैं, सामने देखते हैं कि वह लड़की जो है वह आराम से खड़ी हुई है दरवाजे पर। पुलिस से कहती है आओ सर अंदर देखो। पुलिस जैसे ही अंदर घुसती है तो देखती है लड़की काजल की माँ जिसका नाम मीना है वह खून से लहूलुहान कमरे के अंदर पड़ी हुई है। उसके मुंह को तारों से बांधा हुआ है और बड़ी ही उसकी बुरी तरह से निर्मम तरीके से किसी ने हत्या की है। खून से लहूलुहान वह औरत औंधे मुंह पड़ी हुई है फर्श पर। पुलिस थोड़ा सा और अंदर जाती है, अंदर जाकर देखती है तो उस लड़की काजल का भाई राहुल, जो कि उसका ही बराबर का था, 25 साल का तकरीबन था, वह देखती है पुलिस जाकर राहुल भी मृत अवस्था में पड़ा हुआ है, उसके ऊपर भी प्रहार किए गए हैं और वह भी मरा हुआ पड़ा है। उसके बाद पुलिस जांच पड़ताल करने लगती है और उस लड़की से पूछती है कि तुम कहाँ थी जब तुम्हारे माँ और भाई को मारा गया। लड़की कहती है मैं तो बाजार गई थी और बाजार से जब वापस आई तो मेरे माँ और मेरा भाई मरा हुआ मिला। पुलिस आस पड़ोसियों से पूछती है क्या तुम्हें यहाँ पर शोर सुनाई दिया। आस पड़ोस के लोग कहते हैं कि हमें तो यहाँ पर कोई शोर ही सुनाई नहीं दिया।
ऐसा कुछ था ही नहीं कि यहाँ पर कोई लुटेरे आए हों और कुछ सामान लूट कर ले गए हों। कुछ ना कुछ तो हंगामा होता, माँ चिल्लाती, भाई चिल्लाता, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। पुलिस को सीधा उस लड़की के ऊपर शक था दोस्तों। वह लड़की जो कि लड़कों के कपड़े पहना करती और लड़की की आंखों में बिल्कुल भी आंसू नहीं थे, उसको कोई ऐसा लग ही नहीं रहा था जैसे उसके माँ और उसके भाई की किसी ने हत्या कर दी है तो उसके चेहरे पर दुख हो। पुलिस की नज़रें उस लड़की के ऊपर टिकी हुई थी और पुलिस को उसके ऊपर शक भी था। अब पुलिस यहाँ पर सीसीटीवी कैमरे खंगालने लगती है तो उसी घर के अंदर सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ था, लेकिन उसी दिन जिस दिन हत्या हुई थी सुबह सुबह वह सीसीटीवी कैमरा खराब हो जाता है और अभी तक खराब पड़ा हुआ था। तो पुलिस सोचती है कि शायद हो सकता है अपने आप खराब हो गया हो, लेकिन दोस्तों वह खराब तो किसी और ने ही किया था। उसके बाद पुलिस आस पड़ोस में जो गली रास्तों पर लगे हुए सीसीटीवी कैमरे होते हैं उनको पुलिस खंगालती है। उनसे जब देखती है पुलिस तो पुलिस को कुछ ऐसा क्लू मिलता है, पुलिस तुरंत उस लड़की काजल को उठा लेती है। उठाने के बाद सख्ती से उससे पूछताछ की जाती है तो काजल यहाँ पे सारा राज उगल देती है। काजल बताती है कि वह लड़कों की तरह रहना चाहती थी, इंस्टाग्राम पर उसकी आईडी थी और वह लड़कों की तरह डांस किया करती, लड़कों के ही उसको सारे शौक थे और वह लड़कियों से बिल्कुल भी मोह नहीं रखती थी, उसको लड़कों वाली फीलिंग थी। अब उसके जो मम्मी होती है और उसका भाई होता है वह उसकी शादी करवाना चाहते हैं क्योंकि 27 साल उसकी उम्र हो चुकी थी, ओवर एज हो चुकी थी, लेकिन लड़की उसी दिन से मना कर रही थी कि मैं शादी नहीं करूंगी। मम्मी और पाप, मम्मी और उसका भाई शादी करवाने की ज़बरदस्ती उससे कहने लगते हैं कि हम तुम्हारी शादी करेंगे, तो कब तक घर पर बैठी रहेगी, लोग क्या कहेंगे। तो वह शादी का दबाव डाल रहे थे। यह उनसे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। यह ऊपर अपने कमरे में चुपचाप रहने लगती है, उनसे बात भी नहीं करती है। और अब एक दिन यह सोच लेती है कि ये जो माँ है और ये जो भाई है यह मुझे जीने नहीं देंगे, यह मेरी ज़िंदगी में ग्रहण लगा कर रखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर वो एक प्लानिंग बनाती है। उसका एक मामा का लड़का था मनीष, जो कि 19 साल का होता है। 19 साल का वह लड़का था। 19 साल का लड़का अपने माँ बाप से घर की ज़मीन जायदाद में हिस्सा मांग रहा था कि मुझे अपनी ज़मीन अभी चाहिए, घर में भी हिस्सा चाहिए। लेकिन 19 साल के लड़के को कौन हिस्सा दे देगा, अभी तो उसकी ज़िंदगी के अंकुर फूटे भी नहीं हैं। इधर दोस्तों जो काजल होती है अपने मामा के लड़के मनीष के पास फ़ोन करती है और उससे कहती है कि तुम्हें ज़मीन चाहिए, प्रॉपर्टी चाहिए, कुछ गहने भी मैं दे दूंगी और पचास हज़ार रुपये भी तुझे दे दूंगी अगर तुम मेरा एक काम कर दो, और मैं अपने घर में भी तुम्हें हिस्सा दे दूंगी। अब जो मनीष था वह लालची टाइप का था, जो 19 साल का था सिर्फ, और उसको ज़मीन जायदाद में इतनी, इतना इंटरेस्ट था, तो समझो वो कितना लालची होगा। वह समझ जाता है कि ठीक है मुझे प्रॉपर्टी चाहिए और बताओ बहन क्या करना है मुझे। तो यहाँ पर काजल कहती है कि मेरी माँ और मेरे भाई को मारना है, ठिकाने लगाना है, क्योंकि यह मेरी शादी के लिए मेरे पीछे पड़े हुए हैं। तो मनीष तैयार हो जाता है और कहता है किसी को पता तो नहीं चलेगा। काजल कहती है उस तरह से प्लानिंग करेंगे किसी को कानों कान खबर नहीं होगी, लूटपाट का मामला दिखा देंगे और कह देंगे कोई चोरी करने आया था, माँ और भाई को मारकर चला गया।
मनीष तैयार हो जाता है, काजल भी तैयार थी। दोपहरी में काजल का भाई आराम से सेविंग करवाने के लिए गया हुआ था मार्केट में और घर पर काजल की माँ मीना अकेली थी तो वह मनीष को बुला लेती है और मीना बेड पर बैठी हुई कुछ खाना खा रही थी और पीछे से मनीष और काजल जाते हैं और उसकी गर्दन को दबा देते हैं एक चुन्नी से। माँ तड़पती रहती है और बेटी उस चुन्नी को खींचती रहती है। माँ की आंखें निकल आती हैं, माँ देखती है बेटी क्यों मार रही है, लेकिन बेटी की आंखों में दर्द बिल्कुल भी नहीं था। इधर उसकी गर्दन को घोटकर तड़पा तड़पा कर उसको मार दिया जाता है और जब वह थोड़ा सा चिल्ला रही थी तो तार पड़ा हुआ था वहाँ पर, तार से मुंह मुंह के चारों तरफ तार लपेट दिया जाता है और बुरी तरह से उसके निर्मम तरीके से हत्या कर दी जाती है। खून भी निकलने लगता है उसके मुंह से। अब यहाँ पर ये दोनों जने इंतज़ार कर रहे थे अपने भाई राहुल का। वह सेविंग बनाकर बनवा कर आएगा और जैसे ही आएगा उसको भी हम ख़त्म कर देंगे। थोड़ी देर बाद राहुल आता है सेविंग करवाने के बाद और दरवाज़ा खटखटाता है तो ये दोनों तैयार हो जाते हैं और जो बहन होती है काजल, वह दरवाज़ा खोलती है और अपने भाई राहुल को बातों में लगा लेती है। इतने में ही पीछे से मनीष आकर के उसके सर में डंडा मार देता है और फिर उसके सर में डंडे मार मार करके उसकी हत्या कर दी जाती है, उसका भी गला घोट दिया जाता है। इनको मारने के बाद जो लड़की है काजल अपने मामा के लड़के मनीष को छोड़ने के लिए स्कूटी से जाती है और उसके बाद फिर से वहाँ पर आती है और यही बात पुलिस को नज़र आ गई थी कि यह तो कह रही थी मैं बाज़ार गई थी, लेकिन ये अपने मामा के लड़के को छोड़ने गई है, फिर अकेली आई है और उससे पहले मामा का लड़का आया था। इन दोनों को पकड़ लिया जाता है और इसका रो रो कर बहुत बुरा हाल हो जाता है और कहती है मैंने अपनी माँ और भाई को बिना मतलब के मार डाला, मुझे माफ़ कर दीजिए। दोस्तों, इस लड़की के सोशल मीडिया पर बहुत सारे फॉलोवर थे जिनके सामने यह नाचती थी और जिनके सामने यह मनोरंजन करती थी। तो आप इस लड़की के बारे में क्या कहना चाहोगे जिसको लड़कों का शौक था, शादी नहीं करना चाहती थी, इसीलिए माँ और भाई को मार डाला निर्दयतापूर्वक। तो ऐसी मानसिक, जिनकी मानसिकता खराब होती है, ऐसी पागल लड़की के बारे में क्या कहना चाहोगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ऐसे कई बार परिवारों के अंदर बच्चे पैदा हो जाते हैं जो पूरे परिवार को मिट्टी में मिला देते हैं और अपनी ज़िंदगी को भी तबाह कर लेते हैं। अब क्या वह इंस्टाग्राम पर नाच पाएगी? वह जेल में पड़ी रहेगी और वहीं पर जीवन कटेगा और अपना परिवार उजाड़ दिया, घर में कोई पानी देने वाला भी नहीं बचा। दोस्तों, अगला प्रोग्राम मैं जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।